प्यारे बच्चों, आपसे गुजारिश है इस लेसन को पढ़ने से पहले आप अपनी टेक्स्ट बुक अपने सामने रखें ताकि पढ़ने में कोई दुश्वारी पेश ना आए। शुक्रिया। Good morning students. Today our topic is For God's sake hold thy tongue, यानी कि खुदा के लिए अपनी ज़बान को रोके रखो। Like our hands, our tongue has the power to do good or evil to others. जिस तरह हमारे हाथों में ये ताकत है, ये किसी के साथ भी अच्छा या बुरा कर सकते हैं, उसी तरह हमारी ज़बान को भी ये ताकत हासिल है कि ये किसी के साथ भी अच्छा या बुरा सलूक कर सकता है, सकती है। So it is common in human to do down others by speaking ill of them behind their backs. तो ये एक आम बात है इंसानों में, ये दूसरों को नीचा दिखाने के लिए ये उनके पीठ के पीछे बुराइयाँ करते रहते हैं। The Quran admonishes those who indulge in such activities. और कुरान ने मुत-, कुरान ने हमें ऐसा करने से सख्ती से रोका है। It says, woe to every kind of scandal monger and backbiter. Chapter 104 verses 1. In the above quoted ayat, holy verses, two vices are strongly condemned in strongest term. Scandal monger, talking or suggesting evil of somebody by word or gesture or behavior, mimicry, sarcasm, insult, belittling of character behind one's back, even if whatever is said is true, provided the motive is evil. यानी कि जो स्कैंडल मोगर होता है, जो ये बुराइयां फैलाता है, ऐब जुइयाँ गिनवाता है, दूसरों की नकल करता है या किसी की करेक्टर की धज्जियाँ उड़ाता है, उसको नीचा दिखाता है, तो ये बुरा समझा जाता है। Further, the Prophet Muhammad, peace be upon him, said that the similitude of a person who indulges in backbiting is a man who has eaten the flesh of his dead brother. इसके अलावा प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि चुगलखोर की मिसाल उस इंसान जैसी है कि जिसने अपने मुर्दे भाई का गोश्त खाया होगा। Also, it is reported by Hazrat Ibn Hamid radiallahu ta'ala anhu that he had once asked the beloved Prophet, peace be upon him, to give him a prayer for reciting. The Prophet, peace be upon him, caught hold of his hand and suggested this prayer. यानी कि एक दिन हज़रत हमीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दर खिदमत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये अर्ज़ किया कि मुझे कोई दुआ दे दो याद करने के लिए, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी ज़बान को काबू में रखो। गोया कि जिसने ज़बान को काबू में रखा उसने फला पाया।
O Allah, I seek refuge in thee from of the evil of ears, eyes, heart and tongue. ए अल्लाह, मैं आपसे निजात मांगता हूँ कान के बुराइयों से, आँख आँखों की बुराइयों से और ज़बान की बुराइयों से, जो कि तिरमिज़ी शरीफ का हदीस शरीफ है। However, it is not only Islam which denounces backbiting, but all the religions in the world also denounce it. For instance, the Bible says. इसके अलावा सिर्फ इस्लाम में नहीं इसको डिनाउंस किया है, बाइबल जो एक क्रिश्चियन क्रिश्चियनों की एक मजहबी किताब है, उसमें भी इसके बारे में कहा गया है। For we all stumble in many ways, and if anyone does not stumble in what he says, he is a perfect man, able to bridle his whole body. यानी कि हम सब ठोकर खाकर चलते हैं, ठोकरें खाते रहते, और वो इंसान जो यानी कि अगर कोई अपनी बात पर सेटिस्फाई हो, मुतमईन हो कि जो मैंने कहा वो सही कहा है और बिल्कुल वो सही होगा, तो वही इंसान आगे जा सकता है, अपने आप को वो आगे ले सकता है। The Gita says, freedom from fear, purity of heart, perseverance in pursuit of knowledge, freedom from the habit of backbiting, compassion for all beings, freedom from avarice, or his who is born to God-like endowment, ostentation, pride, or Eris who is born to demonic endowments. Gita जो कि हिंदू मज़हब की एक मुक़द्दस किताब है, इसमें भी इस बात का सबूत हासिल है कि हमें बैकबाइटिंग से रोका गया है कि तभी एक इंसान एक अच्छा इंसान बन सकता है जब वो बुराइयों से दूर रहेगा और अपने आप अपने आप को आगे ले सकता है। सिर्फ शर्त है किसी भी बुराई से अपने आप को दूर रखना है, चाहे इंसान हो या हैवान, किसी को तकलीफ नहीं देना है। बस यही एक इंसान की सबसे बड़ी क्वालिटी है। Likewise, the Guru Granth Sahib says, the slanderer carries the great burden of sins. Without payment he carries load. Guru Granth Sahib जो सिख मज़हब की एक मुक़द्दस किताब है, उसमें ये लिखा है कि एक गैबती की मिसाल उस शख्स जैसी है जो गुनाहों की गठरी अपने कंधों पर उठाकर चलता है, यानी कि एक शख्स जो बिना उजरत के बोझ उठा के चलता रहता है। Lord Buddha in his Eightfold Path says that one requires living a life based on right speech. Mahatma Buddha, Buddha मज़हब का बानी, वो कह रहा है कि एक इंसान को चाहे अपनी ज़िंदगी को अच्छे अखलाक पर मुनहसिर रखे।
जिसका मतलब है खुश इखलाकी। जैसे कि हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क़यामत के दिन कौन से लोग ऐसे होंगे जो आपके बहुत करीब होंगे? तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिनके अखलाक अच्छे होंगे वो वही लोग मेरे करीब होंगे क़यामत के दिन। Rabbi Simon once said to his servant, Go to the market and buy me something good to eat. The servant went and brought a tongue. Rabbi Simon एक ताना सेज था, या जिसे हम कहेंगे वो जीविश पीपल का एक लीडर था। उसने एक दिन उसने अपने एक मुरीद से कहा कि बाज़ार जाके मेरे लिए कुछ मीठा खाने के लिए लाओ। और उसका एक मुरीद गया, शागिर्द गया और उसने एक ज़बान लाई बाज़ार से, यानी कि एक टंग लाई ज़बान बाज़ार से। On another occasion the Rabbi said, Go to the market and buy me something that is not good. The servant went and bought a tongue once again. This time the Rabbi said to him angrily, What does this mean? When I told you to buy something that was good, you bought a tongue. Now when I told you to buy something bad, you bought a tongue again. एक दिन बाद में राबी सैमन ने अपने उसी शागिर्द से कहा कि आप आज दोबारा मार्केट जाओ और मेरे लिए कुछ ऐसा चीज़ लाओ जो अच्छा नहीं होगा। और वो शागिर्द जाता है और दोबारा वही ज़बान लेके आता है, यानी कि ज़बान ही लेके आता है। जब राबी ने ये देखा तो उसने उसे पूछा कि यह क्या लाया तुमने? जब मैंने आपसे कहा था कुछ मीठा लाओ तो आपने ज़बान लाई, और आज जब मैंने आपसे कहा कुछ ऐसा लाओ जो मीठा नहीं होगा, जो अच्छा नहीं होगा, तो आपने फिर एक बार फिर ज़बान लाई। इसका मतलब क्या है? The servant replied, From the tongue issues the good and also the bad. There is nothing better than a good tongue and nothing worse than an evil one. तो शागिर्द ने इस अंदाज में जवाब दिया कि ज़बान में ऐसी खूबी है कि इससे अच्छा भी कोई नहीं है और इससे बुरा भी कोई नहीं है, यानी कि ज़बान में ये दोनों खूबियाँ मौजूद है, ये अच्छी भी है और बुरी भी नहीं, बुरी भी है। Soon after that incident, the Rabbi invited his disciple to a meal at which both soft and hard tongues were served. The disciples ate the soft ones and left the hard ones untouched. Noticing this, the Rabbi said to his disciples, As you choose the soft tongues and reject the hard ones, so also use only a soft tongue in your conversation with one another.
इस वाक़े के बाद रब्बी ने एक दिन अपने शागिर्दों को दावत पर बुलाया, मील खाने पर बुलाया और जिस खाने में इसने पेश की हार्ड टंग्स और सॉफ्ट टंग्स, सख्त ज़बान भी और नरम ज़बान भी। लेकिन जो डिसिप्लिन थे, जो शागिर्द थे, उनने सॉफ्ट को ही पसंद किया और हार्ड वन को अनटच्ड यानी कि बिना हाथ लगाए रख दिया। तो इसके बाद खाना खाने के बाद राबी ने इसने इनसे कहा कि जिस तरफ आपने हार्ड वन को रिजेक्ट किया यानी कि छोड़ दिया और सॉफ्ट को आपने लाइक किया, पसंद किया, इसी तरह इसी तरह आप ज़िंदगी में जब भी किसी से बात करोगे अपने छोटों से या बड़ों से, तो उनसे नरम लहजे का ही इस्तेमाल करना। यानी कि हमें यह समझाया जाता है कि नरम लहजा कितना अच्छा साबित होगा हमारे लिए। In this context, a quotation by Quarles is worth mentioning. Give not thy tongue too great liberty, lest it takes thee prisoner. A word unspoken is like the sword in the scabbard thine. If wanted, the word is in another's hand. If thou desire to be held wise, be so wise as to hold thy tongue. यानी कि हमें अपनी ज़बान को इस कदर आज़ादी नहीं देनी है कि हमें लास्ट पर पछतावा होगा। जिस तरफ तलवार म्यान में होती है वो सेफ़ होती है, उसी तरफ एक लफ्ज़ बिना बोले सेफ़ होता है, वो महफूज होता है। जो ही हम कोई लफ्ज़ ज़बान से बोलते हैं, ज़बान से निकालते, तो ये दूसरे के पास जाता है। और अगर हम एक दाना इंसान बनना चाहते हैं या दाना बनने की तमन्ना है तो हमें अपनी ज़बान को काबू में रखना होगा और यही दानाई है, पहले तोलो फिर बोलो। One should as such always remember this important lesson so that we may refrain from malice of scandal mongering and backbiting. Moreover, we should always recite this important prayer. एक इंसान को ये याद रखना चाहिए, ये सबक याद रखना चाहिए कि हमें बैक बाइटिंग यानी कि या स्कैंडल मॉन्गरिंग, झूठ, फरेब, रियाकार ऐसे कामों से परहेज़ करना चाहिए और ये दुआ हमेशा अल्लाह से मांगना चाहिए। My God, guard my tongue from evil and my lips from speaking deceit. Be my soul silent to those who reproach me. Be my soul humble to all as the dust. Ameen. Summa Ameen.